नमस्कार, मैं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं आरपीएस समाचार। आइए शुरुआत करते हैं आज की खास खबर से।
घने कोहरे का कहर जारी है। आज अल सुबह कोतवाली क्षेत्र के आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे पर ग्राम नसीरापुर के सामने घने कोहरे के चलते चालक आगे खड़ी बस देख नहीं पाया, जिससे तेज रफ्तार बस आगे खड़ी बस में जा घुसी। दो बसों के बीच दुर्घटना होते ही पीछे से आ रही तेज रफ्तार एक अन्य प्राइवेट बस और एक ट्रक के अलावा दो दो कारें भी दुर्घटनाग्रस्त बसों में जा टकराई। भीषण दुर्घटना होते ही यात्रियों में चीख पुकार मच गई। हादसे में बस सवार एक यात्री की मौत हो गई, जबकि दर्जनों यात्री घायल हो गए। सूचना पर पहुँची यूपीडा रेस्क्यू टीम और पीतमपुरा चौकी पुलिस ने घायलों में 11 यात्रियों को गंभीर हालत में एंबुलेंस के ज़रिए यहाँ के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पहुँचाया। कोतवाली क्षेत्र में आगरा लखनऊ एक्सप्रेसवे पर ग्राम नसीरापुर के सामने आज बुधवार को तड़के घने कोहरे के कारण तेज रफ्तार निजी बस का चालक आगे खड़ी अन्य बस को देख नहीं सका, जिससे उसकी बस दूसरी बस से जा टकराई। तभी पीछे से आ रही ट्रक और उसके पीछे तीन कारें एक दूसरे से टकराती चली गई। छह छह वाहनों के एक साथ दुर्घटनाग्रस्त होते ही यात्रियों में चीख पुकार मच गई। मार्ग से गुजर रहे तमाम यात्री भी दुर्घटनाग्रस्त बसों से घायल को बाहर निकालने में जुट गए। सूचना पर यूपीडा रेस्क्यू टीम और पीतमपुरा चौकी पुलिस मौके पर जा पहुँची और घायल यात्रियों को बाहर निकालने के बाद एक तीन वर्षीय बच्चे सहित गंभीर रूप से घायल एक दर्जन यात्रियों को यहां के सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र भेजा, जहां चिकित्सकों ने एक बस यात्री विजय सिंह पचास वर्ष पुत्र कारिया सिंह निवासी कंदलपुरवा थाना धोहा राम जिला गोंडा को मृत घोषित कर दिया, जबकि गंभीर रूप से घायल अन्य ग्यारह यात्रियों को नाजुक हालत में देखकर उन्हें जिला अस्पताल रेफर कर दिया। गंभीर रूप से घायल यात्रियों की सूची: विजय सिंह पचास वर्ष पुत्र कारिया सिंह निवासी कंदलपुरवा थाना धोवा राम गोंडा मृतक, मेहराज पुत्र अलवर अली 18 वर्ष काबा व थाना खरगूपुर गोंडा, शहजाद पुत्र रमजान तीन वर्ष कस्बा व थाना खरगूपुर गोंडा, सुहेल पुत्र शाकिर सत्रह वर्ष निवासी खरगूपुर गोंडा, रामकुमार पुत्र अग्नु चालीस वर्ष निवासी गांव गोडियनपुरवा थाना कटरा बाजार गोंडा, अदनान पुत्र सगीर अंसारी उम्र 18 वर्ष निवासी गांव करम डंडा थाना मितलीपुर अयोध्या, हरिप्रसाद सैनी पुत्र रामेश्वर प्रसाद उम्र 35 वर्ष निवासी दौसा जनपद सिकंदरा, आशाराम पुत्र राम उजागर यादव उम्र 44 वर्ष निवासी अशोक कुमार थाना कटरा जनपद गोंडा, मेहरून निशा पत्नी निसार अहमद उम्र 33 वर्ष निवासी कारियनपुरवा थाना कटरा बाजार गोंडा, सफर अली पुत्र मोहम्मद अली उम्र 33 वर्ष निवासी मायपुरवा थाना कौडिया जनपद गोंडा, मुकेश दुबे पुत्र राम खेरे दुबे उम्र 40 वर्ष निवासी पहाड़पुरवा थाना कटरा बाजार जनपद गोंडा, आरती पत्नी रमेश 35 वर्ष निवासी कोथान जनपद गोंडा। रिपोर्ट जमीर खान।
खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही। फिर हो गई आपसे मुलाकात कुछ ऐसी बड़ी खबरों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए आरपीएस समाचार।
हमारे वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट सेक्शन में जरूर।